नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं इटोजेसिक एमआर टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज के बारे में कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ये मेडिकेशन ट्रीट करता है। जैसे कि मांसपेशियों में जब खिंचाव हो जाता है या फिर मांसपेशियों में दर्द होता है, मतलब कि जो मसल्स होते हैं वहाँ पे आपको काफ़ी दर्द होता है, वहाँ पे खिंचाव हो जाता है, तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके अलावा मांसपेशियों की जो ऐंठन की जो कंडीशन होती है कि वहाँ पे मसल स्टिफनेस की जो हम कंडीशन कहते हैं, या फिर मांसपेशियों की हलचल को बढ़ाने के लिए ये मेडिकेशंस को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में कि उसका कंटेंट क्या है, कौन से मेडिकेशंस उसके अंदर प्रेजेंट है और कैसे ये मेडिकेशंस काम करता है, उसको सेफली कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो अब आते हैं टॉपिक पे और जानते हैं इटोजेसिक एमआर टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको मसल रिलैक्सेंट कहते हैं, मतलब कि मसल्स को रिलैक्स करने का ये मेडिकेशन जो है वो काम करती है और ये कॉम्बिनेशन मेडिकेशन है। तो इटोजेसिक एमआर जो है वो उसका ब्रांड नेम है और दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है उसके अंदर। एक है इटोडोलैक की जो 400 मिलीग्राम जितना उसके अंदर प्रेजेंट है और दूसरा जो है वो थायोकोल्चिकोसाइड है कि जो 4 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है। अब आपके माइंड में सवाल जरूर से आना होना चाहिए कि ये एमआर का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ सिंपली कि एमआर का मतलब होता है मसल रिलैक्सेंट, कि ये मेडिकेशंस की जो कैटेगरी है एमआर, तो उसके बेसिस के ऊपर उसको कहा जाता है कि मसल रिलैक्सेंट है। तो इसलिए कंपनी ने उसका जब ब्रांड नेम बनाया है तो उसके अंदर पीछे जो है वो एमआर लिखा है। तो उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो जाइडस कैडिला फार्मास्यूटिकल्स जो है उसका मैन्युफैक्चर है। और अब जानते हैं जाइडस कैडिला के बारे में। तो जाइडस लाइफ साइंस लिमिटेड जो है वो खासकर कैडिला हेल्थ केयर लिमिटेड के नाम से जानी जाती है और ये इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी की जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो इंडिया में, और ये बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग करते हैं कि generic medications as well as बहुत सारे फार्मास्यूटिकल मेडिकेशंस को ये फार्मा कंपनी जो है वो प्रिस्क्राइब करती है। आगे जानते हैं डिटेल में थायोकोल्चिकोसाइड के बारे में कि एक इंग्रेडिएंट है ये मेडिकेशन के अंदर। तो थायोकोल्चिकोसाइड एक बहुत ही पॉपुलर मसल रिलैक्सेंस ड्रग है, मतलब कि ये दवाई क्या करती है, मसल्स को रिलैक्स करती है। तो उसके पास दो प्रॉपर्टी है, खासकर एक एंटी इंफ्लेमेटरी इफेक्ट है, मतलब कि ये सूजन भी कम करती है, और दूसरा एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी भी प्रोवाइड करता है। और मसल स्पाज्म की जो कंडीशन है, पेन हो रहा है, मतलब कि मसल्स में खिंचाव हो रहा है, मसल्स में दर्द हो रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और उसका जो डोज रहता है खासकर चार से लेकर आठ मिलीग्राम पेशेंट ले सकता है दिन में दो बार। तो थायोकोल्चिकोसाइड जो है वो ये टैबलेट के अंदर चार मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है और ये मसल रिलैक्सेंस प्रॉपर्टी खास प्रोवाइड करता है। और ये काम कैसे करता है कि आपके शरीर के अंदर मेनली क्या होता है तो उसकी जो एक पोटेंट एफिनिटी रहती है, स्पेशली जो गाबा ए रिसेप्टर्स होते हैं और, और स्पेशली मस्कुलर जो कॉन्ट्रैक्चर्स होते हैं वहाँ पे, और ये मेडिकेशंस क्या करते हैं, गाबा इनहिबिटरी जो पाथवे होता है उसको जो है वो एक्टिवेट करता है और जिसके कारण क्या होता है ये मसल रिलैक्सेंस के तौर पे जो है वो यूज़ की जाती है। और बहुत सारे आइडियल थेरापी जैसे कि लो बैक पेन में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है, पीआईवीडी की कंडीशन की जिसको प्रोलैप्स इंटरवर्टिब्रल डिस्क की जो कंडीशन हम कहते हैं, मायोग्लिया की कंडीशन, न्यूरिटिस, स्पॉन्डिलाइटिस वगैरह को ठीक करने के लिए थायोकोल्चिकोसाइड यूज़ किया जाता है। उसी तरह से जो इटोडोलॉक है कि जो non steroidal anti inflammatory drug है कि जो बहुत सारे पेनफुल कंडीशंस को ट्रीट करता है और उसके पास एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है। और ये आर्थराइटिस की जो कंडीशन है, ऑस्टियो आर्थराइटिस की कंडीशन है, एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस वगैरह को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। एज वेल एज जो दर्द होता है, सूजन वगैरह है, उसको भी कम करने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पे जो हम मार्केटेड फॉर्मुलेशन स्टडी कर रहे हैं उसके अंदर ये जो है वो 400 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है और उसका डोज होता है 200 से लेकर 400 मिलीग्राम दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट ले सकता है। तो वो क्या करता है, ये मेडिकेशन कॉक्स इनहिबिटर के तौर पे काम करती है, जो कॉक्स एंजाइम्स होते हैं उसको इनहिबिट करता है कि जिससे क्या होता है कि ये जो कॉक्स एंजाइम्स होते हैं उनकी एक्टिविटी इनहिबिट हो जाने के कारण ये मेडिकेशंस क्या करती है, जो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस इनहिबिट कर देती है और प्रोस्टाग्लैंडिन ना होने के कारण जो पेन के जो मेडिएटर्स होते हैं, सूजन के जो मेडिएटर्स होते हैं और जो बुखार के मेडिएटर्स है वो कम हो जाते हैं और जिसके कारण क्या होता है कि आपको दर्द में से भी राहत मिलती है, सूजन में से भी राहत मिलती है और अगर किसी को बुखार हो रहा है ये सब मेडिकल कंडीशंस के कारण तो वो भी ठीक हो जाता है। तो उसी के कारण ये जो इटोजेसिक एमआर जो मेडिकेशन है उसके पास मसल रिलैक्सेशन प्रॉपर्टी तो है ही और साथ ही साथ ये जो एनाल्जेसिक एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी भी प्रॉपर्टी है, तो उसके कारण स्पेशली जो मसल स्पाज्म की जो कंडीशन है कि मांसपेशियों में जो खिंचाव के कंडीशन जो हम कहते हैं उसके इलाज में यूज़ की जाती है। फिर मांसपेशियों में दर्द हो रहा है, मांसपेशियों की ऐंठन और मांसपेशियों की हिलचाल को बढ़ाने के लिए या फिर उसकी हलचल को बढ़ाने के लिए यह मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है।
उसके डोज की हम बात करें तो ये जो टैबलेट्स है, खासकर जो पैकिंग जो अवेलेबल आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो एक या दो टैबलेट जो है वो पर डे जो है वो पेशेंट ले सकता है। और खासकर कोई लो डोज से भी ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं कि एक टैबलेट पूरा दिन में एक बार ले सकता है, या फिर और दो टैबलेट ले रहे हैं तो आठ से बारह घंटे का टाइम इंटरवल खास रखना चाहिए दो डोज के बीच में। और ट्रीटमेंट ड्यूरेशन जो है वो खासकर रहती है एक वीक की, मतलब कि सात दिन का ये कोर्स रहता है। वार्निंग ये रहेगी कि उसको हाई डोज में आप कभी भी यूज़ ना करें, because ये मेडिकेशंस के कुछ हार्मफुल साइड इफ़ेक्ट्स आपको हो सकते हैं। जैसे कि और सबसे पहले ये मेडिकेशन लेने के बाद कुछ नॉर्मल कॉमन साइड इफेक्ट हम देखें तो पहली एक कॉमन साइड इफेक्ट है वो है वॉमिटिंग, स्टमक पेन हो सकता है, एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है, नोजिया जैसा हो, indigestion, diarrhoea, heartburn and loss of appetite. पर ये साइड इफेक्ट्स जो वो काफ़ी कॉमन है, तो उससे डरने की ज़रूरत नहीं, पर उसके कुछ सीरियस साइड इफेक्ट है जैसे कि आपके हार्ट बीट्स को ये जो इरेगुलर करवा सकती है, तो ये साइड इफेक्ट के कारण ये मेडिकेशन जो जो हार्ट के पेशेंट होते हैं उनको प्रिस्क्राइब नहीं की जाती। सेकंड, जो हाई ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट होते हैं जिनका ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई रहता है, तो ये लोगों को भी नहीं दी जाती, because ये मेडिकेशन आपका ब्लड प्रेशर इंक्रीज करवा सकती है। ईडीमा, अगर कोई हाई डोज में लेता है तो सूजन कम करने के बजाय सूजन जो है वो ये मेडिकेशन बढ़ा सकती है। तीसरा चौथा देखिए तो डिजीनेस, मतलब कि नींद आना और सिर दर्द हो जाना, तो इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट ज़्यादा सीरियस हो रही है तो तुरंत इसको लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए। आगे बात करते हैं उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस की, तो अगर किसी को non steroidal anti inflammatory drugs की एलर्जी है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। आइकेमिक हार्ट डिसीज का कोई पेशेंट है, पेरिफेरल आर्टरियल डिसीज का कोई पेशेंट है, सेरेब्रोवास्कुलर डिसीज है, मतलब कि ऐसे पेशेंट है कि जिनको हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उनको ये मेडिकेशन नहीं दी जाती, या फिर उनको ब्लड वेसल्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, मतलब कि आर्टरीज के अंदर फैट जमा हुआ है, कोलेस्ट्रॉल जमा हुआ है और उसके कारण हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं की जाती। फिर पेप्टिक अल्सर कि जिनको पेट में अल्सर है तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन नहीं दी जाती। फिर लीवर एंड किडनी डिसीज, मतलब कि जिनका लीवर ख़राब है या फिर किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो ऐसे लोगों को भी ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब नहीं की जाती। फिर बच्चों में उसको यूज़ ना करे और प्रेगनेंसी के दौरान भी उसको जो है वो यूज़ नहीं की जाती। तो ऐसे ही आप डिटेल में सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स के अंदर कि अभी आप जान सकते हैं ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की इटोजेसिक एमआर जो है वो एस्पिरिन के साथ इंटरेक्शंस कर सकती है, आइबुप्रोफेन के साथ इंटरेक्शंस कर सकती है, नेप्रोक्सेन एंड डाइक्लोफेनेक। तो अगर मान लो कि आप डाइक्लोफेनेक ले रहे हैं तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में ये मेडिकेशन यूज़ ना करें, एस्पिरिन के साथ में यूज़ ना करें। तो एस्पिरिन और इसका जो है वो कॉम्बिनेशन जो है वो कभी भी आपको नहीं करना है। उसी तरह से समझे कि आइबुप्रोफेन है, नेप्रोक्सेन है, डाइक्लोफेनेक है, तो उसके साथ कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें। एंटी डिप्रेशन जैसे कि डुलोक्सेटिन है, एसिटालोप्राम के साथ कॉम्बिनेशन ना बनाए, डिजॉक्सिन के साथ यूज़ ना करें कॉम्बिनेशन में।
एंटी हाइपरटेंसिव जैसे कि मेटाप्रोलोल के साथ कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें एंड ब्लड थिनर्स जैसे कि वारफेरिन के साथ भी कभी भी कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें because उसके कारण उसके साइड इफेक्ट्स और ज़्यादा जो है वो बढ़ सकते हैं। फिर एंटीसाइकोटिक जैसे कि लिथियम है, इम्यूनोसप्रेशन साइक्लोस्पोरिन, स्टेरॉइड्स जैसे कि मिफेप्रिस्टोन, क्विनोलॉन्स एंटीबायोटिक्स और डाययूरेटिक्स एंड सेडाटिव्स के साथ भी उसको जो है आप कॉम्बिनेशन में कभी भी यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऊपर कि जैसे आज यहाँ पे हमने इटोजेसिक एमआर टैबलेट के बारे में डिटेल में सीखा, बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप सीख सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए जो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। Good luck and all the best.